Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello friends, welcome back to once again. आज मैं आपके लिए स्टेट का speed test लेकर आया हूं और जिसमें हम लोग आज सेशन नंबर 43, 43 को देखेंगे। 43 जीएस का पार्ट है, जिसमें स्टेट का जो 43 वाला पार्ट है वो उसको हम एक बार देखना चाहेंगे और आपको बताना चाहेंगे। तो आइए देखते हैं बेटा, 43 में सबसे पहला क्वेश्चन कौन सा है हमारा। जो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन आप देख रहे हैं इस स्टेट speed test का आज फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो 43 से स्टार्ट है और 43 का जो पहला क्वेश्चन है वो हम यहाँ से देखेंगे। ठीक है, आ, स्टेट के speed test के लिए बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन हैं आज के लिए। जो सबसे पहला question, the town of Azamgarh was a founded in Azam son of. Azamgarh शहर की स्थापना के पुत्र आजम ने की थी। अब आपको बताना है कि जो आजमगढ़ शहर बसा हुआ है, जो एक पूर्वांचल की सिटी है, आजमगढ़ एक मंडल भी है, उस शहर की स्थापना के पुत्र आजम ने की थी। अब किसके पुत्र थे आजम, उनका नाम आपको बताना है। आपके सामने चार ऑप्शन है, अमरजीत है, विक्रमशिला है, राजा रणजीत है या विक्रमजीत है। क्या है इसका सही आंसर मित्रों, जल्दी से देखेंगे और बताएंगे आप सभी क्या इसका सही आंसर है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो राजा विक्रमजीत है। क्या इसका सही आंसर बेटा? इसका सही आंसर है विक्रमजीत। ये देख लीजिए आप लोग, जब भी हम बात करते हैं आजमगढ़ की, आजमगढ़ की, तो आजमगढ़ जो शहर है, आजमगढ़ जो शहर है, इसकी स्थापना राजा विक्रमजीत ने की थी। किसने की थी? राजा विक्रमजीत के पुत्र थे जिनका नाम था आजम, और आजम के नाम से ये शहर स्थापित हुआ जिसका नाम बन गया आजमगढ़। क्या बन गया? आजमगढ़। इसलिए आजमगढ़ एक मुस्लिम अल्फाज का नाम लगता है और आजमगढ़ है ये। ठीक है, तो आजमगढ़ की स्थापना किसने की थी? आजम ने की थी, जो राजा विक्रमजीत के पुत्र थे। कौन थे? राजा विक्रमजीत के पुत्र थे आजम, तो उन्होंने इसकी स्थापना की थी। अब बेटा आपके सामने एक अगला क्वेश्चन आ चुका है। अगला क्वेश्चन हमारा जो है वो कह रहा है कि in which year was a Rumi Darwaza built. Rumi Darwaza किस वर्ष मनाया, बनाया गया था? माफ कीजिएगा, बनाया गया था, मनाया नहीं है। ठीक है, रूमी दरवाज़ा किस वर्ष जो है बनाया गया था? आपके सामने चार ऑप्शन दिए हैं, 1786 से 1788, 1784 से 1786, 1788 से 1792, 1792 से 1796। तो प्यारे बच्चों जो इसका करेक्ट आंसर है वो है 1784 से 1786। तो क्या इसका सही आंसर है? 1784 से 1786 जो है वो रूमी दरवाज़ा बनाया गया था। आपने देखा कि रूमी दरवाज़ा एक इस तरह की आकृति में बनाया गया है, ऐसे करके, और आप ये देखते हैं ना, इस तरह की आकृति में बना हुआ एक बड़ा सा दरवाज़ा है।
जो लखनऊ में स्थित है, जिसे आप रूमी गेट या यहाँ पे भूल भुलैया का गेट भी है, और ये एक ऊंचा सा गेट है इस तरह से, और उसे रूमी दरवाज़ा की संज्ञा दी गई है। अच्छा, रूमी दरवाज़ा जो है ये सत्रह सौ चौरासी से लेके और सत्रह सौ छियासी के मध्य जो है इसका निर्माण इसका निर्माण करवाया गया था। तो जो इसका करेक्ट आंसर है, सही आंसर है, वो ऑप्शन नंबर बी है। बी क्या है, इसका करेक्ट आंसर है। तो मुझे उम्मीद है मेरे मित्रों आपको ये बिल्कुल समझ में आ रहा होगा, बिल्कुल आ रहा है। अब आपके सामने एक अगला क्वेश्चन आ चुका है हमारा। जो अगला क्वेश्चन है वो है Chunar fort was built by which of the following kings of Ujjain. Chunar किला उज्जैन के निम्नलिखित में से किस राजा द्वारा बनवाया गया था? चुनार किला उज्जैन के निम्नलिखित में से किस राजा के द्वारा बनवाया गया था? इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं मित्रों। चार ऑप्शन क्या क्या हैं? विक्रमादित्य के द्वारा, राजा भारथार के द्वारा, अशोक के द्वारा या चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा। तो चुनार का किला, बेटा चुनार जो पड़ता है बच्चों वो पड़ता है बनारस के पास। बनारस और जो बनारस रोड आप हम कहते हैं, जो बनारस रोड जाती है चुनार चौपन होते हुए मिर्जापुर सोनभद्र को निकलती है, वहीं पर पड़ता है चुनार। तो चुनार का किला उज्जैन के निम्नलिखित में से किस राजा के द्वारा बनवाया गया था? विक्रमादित्य थे, राजा, ठीक है, भारतहारी थे या अशोक थे या चंद्रगुप्त मौर्य थे। तो इसका जो सही आंसर था वो राजा विक्रमादित्य नाम था, ठीक है, राजा विक्रमादित्य। प्यारे बच्चों एक बार आप थोड़ा सा समझ लीजिए, जब भी हम बात करते हैं राजा विक्रमादित्य की, राजा विक्रमादित्य की बात करते हैं तो राजा जो विक्रमादित्य थे, राजा जो विक्रमादित्य थे ये गुप्त वंश के थे, ये गुप्त वंश के थे। इनका जो सही नाम था वो नाम था इनका चंद्रगुप्त, इनका सही नाम था चंद्रगुप्त द्वितीय। इन्हें चंद्रगुप्त सेकंड के नाम से भी जाना जाता है। और इनका जो समय काल है वो 380 से लेके 415 का समय है। तो ये इसका जो आंसर है फर्स्ट वाला वो बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल सही है, और first is a correct, very good. अब आपके सामने आज के सेशन का ये जो अगला क्वेश्चन है वो आ चुका है प्यारे बच्चों। अगला क्वेश्चन कहता है कि Mohammedan Anglo Indian, Mohammedan Anglo Anglo Oriental School की स्थापना किस वर्ष हुई है? मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल स्कूल की स्थापना 1875 में हुई, 1876 में हुई, 1877 में हुई या 1878 में हुई। तो मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल स्कूल मतलब M A O school establish हुआ, इसका जो सही आंसर है वो है 1875 में। 1875 ये वही 1875 है जब फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना भी हुई थी बेटा कोलकाता में। तो फोर्ट विलियम कॉलेज कह दें या मोहम्मदन एंग्लो ओरिएंटल स्कूल की स्थापना कह दें तो लगभग दोनों एक ही समय में हुए हैं। आप इस तरह से इस बात को याद भी कर पाएंगे, आप इस तरह से इस बात को समझ भी पाएंगे। तो क्या इसका सही आंसर है? अट्ठारह सौ का सही समय है। 1875 के समय महात्मा गांधी जी लगभग छः वर्ष के थे, ठीक है। अब आपके सामने एक अगला क्वेश्चन है, 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? क्वेश्चन क्या है फिर से एक बार देखते हैं। Who was presided over the Lucknow session, Lucknow session of Lucknow National Congress in 1916? 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना और उसकी अध्यक्षता किसने की थी? ऑप्शन है एनी बेसेंट, अंबिका चरण मजूमदार, मदन मोहन मालवीय या मोतीलाल नेहरू। तो मित्रों जो इसका करेक्ट आंसर है वो क्या है? इसका करेक्ट आंसर अंबिका चरण मजूमदार है, वो बी वाला सही है। आइए थोड़ा इसके बारे में थोड़ा सा जान ले बेटा, क्या हुआ था इसमें। देखिए अब हम आपसे कहें लखनऊ में, लखनऊ में एक जगह है जिसका नाम है रविंद्रालय चारबाग, रविंद्रालय, रविंद्रालय चारबाग। तो रविंद्रालय चारबाग में 1916 का समय था। कब था समय? 1916 का समय था जब एसी मजूमदार साहब, एसी मजूमदार माने अंबिका चरण मजूमदार, अंबिका चरण मजूमदार क्या हुए, इसके अध्यक्ष हो गए थे। क्या हो गए थे वो, इसके अध्यक्षता उन्होंने की थी। बच्चा ये वही समय था जिस समय कांग्रेस के दो दल बट गए थे। इस समय कांग्रेस के दो दल बट गए थे। तो जो कांग्रेस के जो दो दल, सॉरी माफ़ कीजिए, जो बटे हुए दल थे, एक नरम दल कह लें और दूसरा हम कहते हैं गरम दल। तो एक नरम दल था और दूसरा क्या था, गरम दल था। तो नरम और गरम दल दोनों दल क्या हो गए थे इस समय, दोनों दल इस समय एक हो गए थे। दोनों दल क्या हो गए थे इस समय, एक हो गए थे। तो नरम और गरम दलों की यहाँ पे फिर से साझेदारी हो गई, ठीक है। नरम दल और गरम दल, यह दोनों दल क्या हो गए, एक साथ, एक साथ पुनः मर्ज हो गए, या एक साथ ये पुनः जो है क्या हो गए, वापस आ गए। तो ये एक साथ मिल गए या वापस हो गए। और इस अध्यक्षता में गांधी जी ने भी अपना नेतृत्व किया था, राजकुमार शुक्ला जी भी इस नेतृत्व में थे। और ये उस समय का समय था जब रविंद्रालय चारबाग 1916 में ये हुआ था। तो इसका ऑप्शन जो है वो बी वाला सही है। जो भी मित्र, जो भी बच्चे हमारे ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे हैं, बी ऑप्शन उन्होंने किया था, बी बिल्कुल करेक्ट आंसर था। बच्चों आप इसको स्क्रीनशॉट भी रख सकते हो अपने याद करने के लिए, ठीक है। अब आपके सामने एक हमारा अगला क्वेश्चन आया है जिसका नाम है कि Mani Parvat is located in which district of Uttar Pradesh. Mani Parvat Uttar Pradesh जिले में स्थित है। तो मणि पर्वत उत्तर प्रदेश जिले में कहाँ पे स्थित है ये आपको बताना है, ठीक है। वाराणसी, मिर्जापुर, चित्रकूट, अयोध्या, चार जगहें हैं।
Mani Parvat is located in which district of Uttar Pradesh? Mani Parvat Uttar Pradesh के किस ज़िले में है? ऑप्शन है वाराणसी, मिर्जापुर, चित्रकूट या अयोध्या। तो इसका जो करेक्ट आंसर है, इसका जो सही आंसर है वो है अयोध्या के पास। कहाँ पर है बेटा ये? ये अयोध्या के पास एक छोटा सा मन, कह दें पर्वत श्रेणी है जिसका नाम है मणि पर्वत। क्या नाम है? मणि पर्वत। मणि पर्वत ये कहाँ पे है? अयोध्या में है बच्चों। ये कहाँ है? अयोध्या में है। अयोध्या वर्तमान प्राचीन नाम इसका फैजाबाद था, अब वर्तमान नाम क्या है? अयोध्या है। मर्यादा पुरुषोत्तम अंतर्राष्ट्रीय राम श्री रामचंद्र जी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भी यहाँ प्रस्तावित है जो बन रहा है, और हो सकता है भविष्य में आपसे वहाँ से भी कोई ना कोई प्रश्न पूछा जाए। जैसे अगर हम कह दें कि गौतम बुद्ध में गौतम बुद्ध के नाम से इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाया गया है तो वो कुशीनगर में है। वैसे महात्मा बुद्ध इंटर ये माफ़ कीजिएगा मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री रामचंद्र जी या भगवान रामचंद्र जी के नाम पे इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन रहा है जो कहाँ है, यह कहाँ बन रहा है? ये अयोध्या में। जैसे लखनऊ में चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट है, बनारस बाबतपुर लाल बहादुर करके है, ठीक है। आपके सामने अगला प्रश्न हमारा आ चुका है मित्रों। जो हमारा अगला प्रश्न है वो क्या कह रहा है? वो ये कह रहा है कि in which region of the Uttar Pradesh is Charkula dance perform. Charkula नृत्य उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में किया जाता है? अवध में, बुंदेलखंड में, ब्रज में या पूर्वांचल में? तो चरकुला नृत्य कहाँ किया जाता है ये आपको बताना है। अवध में है, बुंदेलखंड में है, ब्रज में है या पूर्वांचल में है? तो क्या है इसका सही आंसर? मुझे उम्मीद है कि आप इसको बता पाएंगे। चरकुला नृत्य उत्तर प्रदेश के कहाँ पर है? चरकुला जो होता है बेटा ये ब्रज का जो क्षेत्र है, पश्चिमी यूपी का क्षेत्र है, वहाँ पर होता है। तो मुझे पता है इसका जो सही आंसर है बेटा वो क्या है? ब्रज। और आपको भी उम्मीद है कि मुझे पता है कि आपको याद होगा। चरकुला एक नृत्य होता है जिसमें महिलाएं अपने सिर के ऊपर छोटे छोटे ऑयल लैंप जो है रख के वो नृत्य करती हैं और ये बहुत ही रोचक नृत्य लगता है। चरकुला नृत्य जो है ये ब्रज की भूमि में होता है, ब्रज भूमि में। कहाँ? ब्रज भूमि में होता है, ब्रज भूमि पर, ठीक, यहाँ पर होता है बच्चे चरकुला नृत्य ये। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या है? ब्रज की भूमि है, ठीक है, भगवान श्री कृष्ण पर आधारित है इस तरह का। एक अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है। देखिए बहुत ही पॉपुलर प्रश्न है और इस समय बेटा ये जो है ना ये काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड भी था इस समय कि Gyanvapi mosque is a constructed by which of the following emperor. Gyanvapi मस्जिद का निर्माण निम्नलिखित में से किस राज सम्राट के द्वारा किया गया था? औरंगजेब के द्वारा किया गया, दारा शिकोह के द्वारा किया गया, अकबर के द्वारा किया गया या जहांगीर के द्वारा किया गया? ज्ञानवापी मस्जिद अभी आपने सुना था कि ये करंट में भी बहुत ज़्यादा चल रहा था, आपने देखा था कि ये करंट में भी काफ़ी हाईलाइटेड था, करंट में भी काफ़ी जो है ये हाईलाइटेड था, अभी आपने देखा था इसको, ठीक है, ये काफ़ी हाईलाइटेड रहा है। तो ज्ञानवापी मस्जिद का जो निर्माण है वो किस सम्राट के द्वारा किया गया? आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, औरंगजेब है, दारा शिकोह है, या अकबर है, या जहांगीर है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है बेटा वो क्या है? औरंगजेब है। औरंगजेब का नाम इसमें हमेशा आता है। आइए जानते हैं औरंगजेब कौन था और इसने क्या-क्या काम किए थे, कुछ प्रमुख बातें। औरंगजेब का जो समय काल है वो सोलह सौ अट्ठावन से सत्रह सौ सात का समय है। एक बात तो ये आपको स्पष्ट होगी पहले बच्चों। अच्छा, औरंगजेब एक क्रूर, एक निर्दयी और एक तानाशाह राजा था। औरंगजेब कौन था? एक क्रूर, एक निर्दयी और एक तानाशाह राजा था औरंगजेब। अच्छा, औरंगजेब ने एक और काम किया था। औरंगजेब ने क्या किया था? औरंगजेब ने काशी विश्वनाथ मंदिर, कौन कौन से टेम्पल? काशी विश्वनाथ टेम्पल, विश्वनाथ, ठीक है। इसके बाद मथुरा का केशव मंदिर, मथुरा का केशव मंदिर, और ये कह दें गुजरात में द्वारिका टेम्पल या द्वारिका मतलब सोमनाथ, द्वारिका सोमनाथ टेम्पल, इन मंदिरों का विध्वंस कराया था। इन मंदिरों का क्या करा दिया था बेटा? इन मंदिरों का इन्होंने विध्वंस कराया, तोड़वा दिया था और वहाँ पे मीट शॉप खुलवा दी थी। और इसने ही ज्ञानवापी मस्जिद का भी निर्माण करवाया था, इसलिए वो काफ़ी पॉपुलर रहा, काफ़ी हाईलाइटेड चीज़ें थी ये, ठीक है, जो मैंने आपको ये बताई। इसका जो करेक्ट आंसर है वो ए वाला है। जो भी बच्चे हमारे ए के साथ में जा रहे हैं, ए बता रहे हैं, उन सभी का बिल्कुल सही है। जो ए जिन्होंने किया होगा इसका आंसर वो बिल्कुल सही है। प्यारे मित्रों, अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है। स्टेट का हमारा नवा नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। In which city of Uttar Pradesh has Rudraksh convention centre, a symbol of a friendship between India and Japan, was inaugurated या हैज बीन इनोग्रेटेड? उत्तर प्रदेश के किस शहर में भारत का और जापान की दोस्ती के प्रतीक किया गया रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन किया गया है? In which city of Uttar Pradesh Rudraksh Convention Centre as a symbol of a friendship between India and Japan has been inaugurated? ठीक है, उत्तर प्रदेश के किस शहर में भारत और जापान की दोस्ती का प्रतीक रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन किया गया है? आपके सामने ऑप्शन है बनारस का, प्रयागराज का, लखनऊ का या ग्रेटर नोएडा का। क्या है इसका सही आंसर? तो बच्चों जो इसका सही आंसर है वो है वाराणसी, मीन्स बनारस। इसका जो सही आंसर है वो क्या है? वाराणसी है। आइए इसको समझते हैं हम लोग।
प्रतीक है किसका? रुद्राक्ष का। रुद्राक्ष अर्थात भोलेनाथ के आ, को चढ़ाए जाने वाला एक छोटी सी आकृति होती है, ठीक है। रुद्राक्ष की माला भी लोग पहनते हैं। और ये कन्वेंशन सेंटर था, क्या था? कन्वेंशन सेंटर था। और ये कन्वेंशन सेंटर, कन्वेंशन जो क्षेत्र है, कन्वेंशन जो क्षेत्र है या जो सेंटर है, ये कहाँ पर है? ये सेंटर बनाया गया है वाराणसी। अच्छा बेटा, आप रुद्राक्ष के माध्यम से भी वाराणसी पहचान सकते हो। वाराणसी किसकी नगरी है? वाराणसी भोलेनाथ जी की नगरी है, बाबा काशी विश्वनाथ का क्षेत्र है और काशी विश्वनाथ के नाम से भी लोग रुद्राक्ष पहनते हैं। तो इस तरह से भी आप इसको कर सकते हो, इस तरह से भी आप इसको समझ सकते हो और मुझे उम्मीद है ये बिल्कुल आपको समझ में आ रहा होगा। इसका जो आंसर है वो ए है, ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है, बिल्कुल सही आंसर है। एक अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका बेटा। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है in which state the Malik Mohammad Jaisi born. Malik Mohammad Jaisi का जन्म किस स्थान पर हुआ था? देखिए भाई, मलिक मोहम्मद जायसी नाम से ही फेमस है बच्चों। मलिक मोहम्मद जायसी का जन्म जायस में हुआ था और जायस कहाँ पड़ता है? उत्तर प्रदेश में पड़ता है। कहाँ पड़ता है? उत्तर प्रदेश में। तो आइए देख लेते हैं हम लोग इनके बारे में थोड़ी सी बात समझ लेते हैं। बेटा जो मलिक मोहम्मद जायसी हैं, मलिक मोहम्मद जायसी, मलिक मोहम्मद जायसी जो हैं ये जायस के हैं। कहाँ पे? जायस। और ये जायस कहाँ पड़ता है? अमेठी डिस्ट्रिक्ट पड़ता है, अमेठी। अच्छा, अमेठी आप ऐसे कह सकते हैं इसका जो वर्तमान में परिवर्तित नाम है अब है छत्रपति साहू जी महाराज नगर। छत्रपति साहू जी महाराज महाराज नगर ये पड़ता है अमेठी। ये अमेठी का है बेटा, ये बिल्कुल सही आंसर इसका है। अच्छा, इसके बाद में हम देखेंगे क्या जाने कि मलिक मोहम्मद जायसी जो हैं इन्होंने कुछ प्रसिद्ध रचनाएं भी लिखी थी। जैसा कि आप जानते होंगे, पद्मावत पढ़ा हो, अखरावट पढ़ा हो, तो पद्मावत या अखरावट जैसी रचनाओं का संपादन करने वाले भी मलिक मोहम्मद जायसी हैं। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो बिल्कुल सही है। जो बच्चे हमारे बी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं, जिन्होंने बी ऑप्शन किया था, उन सभी का बिल्कुल करेक्ट था, बिल्कुल सही था और बहुत ही सही आंसर था दिए होंगे वो बच्चे। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है हमारा। जो अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश में पहली bus service start in Uttar Pradesh. Where was the first bus service start in Uttar Pradesh? Uttar Pradesh में पहली जो बस सर्विस थी वो कहाँ से कहाँ तक प्रारंभ हुई थी बेटा? लखनऊ से बाराबंकी, लखनऊ से गोरखपुर, लखनऊ से कानपुर, लखनऊ से प्रयागराज। आपको बताना है कि ये कहाँ से कहाँ तक की प्रारंभ जो है व्यवस्था प्रारंभ की गई थी। आप इसको देखेंगे और बताएं क्या इसका सही आंसर था।
तो देखिए बेटा इसका जो सही आंसर है वो लखनऊ से बाराबंकी था, लखनऊ से बाराबंकी था। एक बार समझ लीजिएगा, उत्तर प्रदेश की जब भी हम बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में प्रथम, प्रथम जो बस की सर्विस थी, बस की जो सेवा थी, बस की सेवा थी वो लखनऊ से बाराबंकी के बीच में चली है। कहाँ से कहाँ चली बेटा? लखनऊ से बाराबंकी। तो लखनऊ से बाराबंकी के बीच में चूँकि यहाँ एक ट्रायल उस समय रहता था कि इसके बीच में कोई ज़्यादा दूरी भी नहीं है और आराम से बस की जो है यात्रा भी पूरी हो जाएगी। और आज तो बस की जो यात्रा है वो लगभग पूरे उत्तर प्रदेश इवन यूपी के बाहर भी हमारे उत्तर प्रदेश परिवहन जो है यूपीएसआरटीसी आज इसकी सर्विस दे रही है। यूपीएसआरटीसी जो है आज उत्तर प्रदेश के बाहर भी अपनी सेवा दे रही है। इसकी टैगलाइन है आपका अपना साथी उत्तर प्रदेश परिवहन। ठीक है, अट्ठारह सौ एक सौ अस्सी एक पाँच पाँच एक करके इसका नंबर है टोल फ्री। ठीक है, अभी अगला प्रश्न आपके सामने हमारा आ चुका है जो बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है। अगला प्रश्न कहता है कि when was the Uttar Pradesh water pollution prevention and control board constituent by the Uttar Pradesh state government. Uttar Pradesh राज्य सरकार द्वारा उत्तर प्रदेश जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण बोर्ड का गठन कब किया गया था? तीन फरवरी उन्नीस सौ बहत्तर को, तीन फरवरी उन्नीस सौ तिहत्तर को, तीन फरवरी उन्नीस सौ चौहत्तर को या डी ऑप्शन तीन फरवरी उन्नीस सौ पचहत्तर को। क्या है इसका सही आंसर? मित्रों, उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा उत्तर प्रदेश जल प्रदूषण निवारण एवं नियंत्रण बोर्ड का गठन किया गया था। इसका सही आंसर है तीन फरवरी सन पचहत्तर को। कब किया गया था? तीन फरवरी सन उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी को क्या किया गया था? इस दिन किया गया था उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश जल प्रदूषण, जल प्रदूषण निवारण एवं निवारण एवं नियंत्रण बोर्ड, नियंत्रण बोर्ड, नियंत्रण बोर्ड का गठन, गठन किया गया था, किया गया था। ये था बेटा इसका समय, ये था जो गठन किया गया था। तो कब गठन किया गया था? उन्नीस सौ पचहत्तर के समय इसका गठन किया गया था। उस समय केंद्र में इंदिरा गांधी की सरकार थी बेटा, वो लगभग इमरजेंसी की कंडीशन लगने ही वाली थी। चौबीस जून सन पचहत्तर को लगी थी अविश्वास प्रस्ताव से।
तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो बिल्कुल करेक्ट है, बिल्कुल सही आंसर है। जो भी हमारे प्यारे बच्चे डी ऑप्शन बता रहे हैं, डी कर रहे हैं, उनका बिल्कुल सही आंसर है। अब एक अगला क्वेश्चन है, Sonbhadra district of Uttar Pradesh state adjacent of the how many state? Uttar Pradesh का सोनभद्र जो जिला है वो कितने जिलों के साथ सटा हुआ है, कितने जिलों से सीमा साझा करता है? तो प्यारे बच्चों इसका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा चार जिले। कितने जिले? चार जिले, चार स्टेट, सॉरी मतलब उत्तर सोनभद्र जो है चार स्टेट से सीमा करता है। आइए देख लेते हैं, एक बार समझ लेते हैं। अगर हम उत्तर प्रदेश को देखते हैं तो उत्तर प्रदेश कुछ इस तरह से बना हुआ आपको दिखता है, जो मैं आपको बताया भी हूँ पहले एक दो बार। ऐसे ऐसे कुछ करके उत्तर प्रदेश आपको लगता है ना, ये है कुछ इस तरह इस तरह से करके उत्तर प्रदेश विकास का प्रदेश। अब देखिए उत्तर प्रदेश में ये जो जिला पड़ता है इस तरह से अगर हम कहें, ये पड़ता है बेटा सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट, ये पड़ता है सोनभद्र जिला, ये सोनभद्र जिला है, ये आप देख रहे हैं, ये सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट है। अब क्या है, इसके एक साइड में, एक साइड में तो मध्य प्रदेश का क्षेत्र है, एक साइड में क्या है, मध्य प्रदेश का क्षेत्र है, एक पॉइंट। इसके एक साइड में, इस साइड में अगर हम आ जाते हैं तो यहाँ पहले नीचे देख लें, एक साइड ये और एक साइड ये, यहाँ पे छत्तीसगढ़ का क्षेत्र है, छत्तीसगढ़ का क्षेत्र है, यहाँ पे झारखंड का क्षेत्र है, और यहाँ अगर बात करते हैं तो यहाँ पर बिहार का क्षेत्र है, इस तरह से। तो अब आप ये देख पा रहे हैं मित्रों, ये इस तरह से है, तो एक, दो, तीन और चार, तो आपका आंसर जो फोर वाला है वो बिल्कुल सही है, है ना। फोर वाला जो आपको दिख रहा है बच्चों, वो फोर वाला क्या है, बिल्कुल सही है। तो मैं समझ पा रहा हूँ कि आप इसको अच्छे से कर ले रहे होंगे, आपको ये क्लियर होगा यहाँ तक। यहाँ तक कोई डाउट या कोई दिक्कत आप सभी को नहीं आ रही है, चीज़ें स्पष्ट होंगी प्यारे बच्चों। एक अगला क्वेश्चन आपके सामने है, उत्तर प्रदेश में कितने महाजनपद स्थित हैं? देखिए बेटा, ये 16 महाजनपदों का विषय है। थोड़ा सा मैं पहले इसके बारे में आपको बताना चाहूँगा। इतिहास की अगर हम बात करते हैं मित्रों, इतिहास की, तो हमारे इतिहास में 16 महाजनपदों का प्रमाण है। 16 महाजनपदों का जो प्रमाण है वो कब है? वो है ईसा पूर्व ईसा पूर्व छठी शताब्दी में, ईसा पूर्व छठी शताब्दी में हम्म, सोलह महाजनपदों का प्रमाण दिया गया है। सोलह महाजनपद महाजनपद का प्रमाण दिया है और उत्तर प्रदेश में पूछे गए हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा महाजनपद कहाँ है? उत्तर प्रदेश में है, और जिनकी संख्या कितनी है? लगभग आठ है। तो जो भी बच्चे हमारे आठ के साथ में जा रहे हैं या आठ उन्होंने किया है वो बिल्कुल सही है। आठ क्या है उनका सही है। जैसे अगर हम बात करते हैं वत्स है, जैसे हमारा कुरु का क्षेत्र हो गया, जैसे हमारा आ, ये कह दे ना बरेली बदायूं फर्रुखाबाद का क्षेत्र हो गया, ठीक है, जैसे कौशल का श्रावस्ती का क्षेत्र हो गया, तो ऐसे जो हैं हमारे जो क्षेत्र हैं वो हैं, तो यहाँ के जो क्षेत्र आते हैं, ठीक है, आठ ऐसे करके हैं। अब आपके सामने एक अगला क्वेश्चन आ चुका हमारा। जो हमारा अगला क्वेश्चन है वो क्या कहता है कि who was took Ashoka's pillar inscription of a Topara and the Meerut to Delhi. Ashok के टोपारा और मेरठ के स्तंभ शिलालेखों को कौन दिल्ली से ले गया था? बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है मित्रों, और मुझे उम्मीद है कि आप इसका सही आंसर बताएंगे या सही आंसर आपने किया होगा अपने एसटी में। अलाउद्दीन खिलजी ले गए थे, फिरोज शाह तुगलक ले गए थे, महमूद गौरी मोहम्मद गौरी ले गए थे या शाहजहां ले गए थे? तो बेटा जो इसका सही आंसर है वो फिरोज शाह तुगलक का सही आंसर होगा। देख लो, आओ देखिए, जब भी हम बात करते हैं अशोका की या अशोक की, तो जो अशोक का समय काल है वो है दो सौ उनहत्तर से दो सौ दो सौ बत्तीस, क्या है दो सौ बत्तीस ईसा पूर्व, ये समय है अशोक का। अब अशोक का जो टोपारा टोपरा, अशोक का टोपरा एवं ये कह दें मेरठ के स्तंभ, मेरठ के स्तंभ, इन दोनों स्तंभों को कौन ले गया था? <coughs> इन दोनों स्तंभों को ले जाने वाले जो व्यक्ति थे उनका नाम था फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक जो है इन दोनों स्तंभों को ले गए थे। ये फिरोज शाह तुगलक तुगलक वंश में मोहम्मद बिन तुगलक के छोटे भाई थे, जिनका समय काल तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ नवासी का था। और मैं समझता हूँ ये जो समय है वो बिल्कुल उचित है, बिल्कुल सही है और एकदम करेक्ट है। अब मित्रों आपके सामने हमारा अगला प्रश्न आ चुका है। जो हमारा अगला प्रश्न है वो क्या कहता है? हमारा अगला प्रश्न कहता है कि which of the following was the capital of a Surasena Mahajanapada. देखिए कितना बढ़िया है, सुरसेन भी सोलह महाजनपदों में से एक हिस्सा है और ये आठ महाजनपद हमारे उत्तर प्रदेश में आता है। और ये हमारे पश्चिमी यूपी का जो क्षेत्र है ये उसका है बेटा। और सुरसेन की जो राजधानी है वो मथुरा है। क्या है इसकी राजधानी? इसकी राजधानी मथुरा है। तो देखिए आपके सामने थर्ड ऑप्शन जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। जो भी हमारे प्यारे बच्चे थर्ड ऑप्शन गए किए होंगे, थर्ड ऑप्शन के साथ वो गए हैं, उन्होंने बिल्कुल सही किया है, उनकी कोई गलती नहीं है, वो बिल्कुल करेक्ट जा रहे हैं। ठीक है, आइए देखें बच्चों क्या है। अगर हम बात करते हैं मथुरा, तो मथुरा क्या है? एक राजधानी है। और मथुरा किसकी राजधानी है? मथुरा राजधानी है सुरसेन की। किसकी है? सुरसेन की। तो सुरसेन की राजधानी क्या है? मथुरा है। जैसे देखो काम्पिल्य है, ठीक है, अहिछत्र अगर बोल दें तो बेटा पांचाल, अगर हम बात करते हैं पांचाल की, किसकी बात कर रहे हैं? पान पांचाल की। तो पांचाल की जो राजधानी है वो क्या है? अहिछत्र है। और अहिछत्र का जो क्षेत्र है वो बरेली, बदायूं और फर्रुखाबाद का क्षेत्र है। तो पहला इसका जो है सही है। दूसरा चंपा जो है, अब देखो चंपा बिहार में है बच्चा, चंपा कहाँ है? चंपा बिहार में है। जो चंपा है इसकी राजधानी क्या है? इसकी राजधानी है, चंपा की राजधानी है ये, माफ़ कीजिएगा चंपा स्वयं में राजधानी है बच्चा, चंपा की जो है अंग की राजधानी है। अंग जो है वो राज्य है और चंपा जो है क्या है वो उसकी राजधानी है। और ये वर्तमान में पड़ता है भागलपुर और मुंगेर डिस्ट्रिक्ट बिहार में पड़ता है। मथुरा आपने देख ही लिया ना, मथुरा जो है वो सुरसेन का हो गया। अच्छा कौशाम्बी, वत्स की राजधानी कौशाम्बी है। वत्स की राजधानी क्या है बच्चे? कौशाम्बी है। तो इसका जो सही आंसर है वत्स है। और वत्स की राजधानी क्या है? वत्स की जो सही राजधानी है वो कौशाम्बी है। तो वत्स की क्या राजधानी है? कौशाम्बी है। और कौशाम्बी कहाँ पड़ता है? कौशाम्बी पड़ता है इलाहाबाद और चित्रकूट के रीजन में। तो इसका जो सही आंसर है वो आपने देखा कि आंसर नंबर जो सी है वो बिल्कुल सही था। स्पष्टता आपको यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई हैं, चीज़ें आप सबको समझ में आ रही हैं। मुझे उम्मीद है मेरे सभी प्यारे बच्चों को यहाँ तक स्पष्ट होगा, यहाँ तक उन्हें कोई डाउट नहीं है, यहाँ तक चीज़ें एकदम क्लियर हैं उनके लिए। प्यारे बच्चों अब आपके सामने एक अगला क्वेश्चन आ गया है। जो हमारा अगला क्वेश्चन है वो क्या कहता है? In which district of Uttar Pradesh has a national martyr memorial and the national railway safety museum been unveiled? Uttar Pradesh के किस जिले में शहीद राष्ट्रीय स्मारक, राष्ट्रीय शहीद स्मारक एवं राष्ट्रीय रेलवे सुरक्षा संग्रहालय का अनावरण किया गया है? अब आपके सामने देखिए चार ऑप्शन, चार क्वेश्चन आ गए, मैंने चार ऑप्शन आ गए, प्रयागराज, लखनऊ, वाराणसी और गोरखपुर। क्या है इसका सही आंसर? तो इसका जो सही आंसर है बेटा वो क्या है? लखनऊ में ही आपने देखा है जे जे आर ए जगजीवन बाबू जगजीवन राम रेल सुरक्षा बल का अकादमी है और राष्ट्रीय स्मारक की भी यहाँ पे अनावरण किया गया है। तो ये कहाँ है ये बेटा? ये लखनऊ में है, ये लखनऊ में है। लखनऊ में क्या क्या है देखिए, सबसे पहला पॉइंट तो आप देखेंगे राष्ट्रीय राष्ट्रीय शहीद स्मारक है, राष्ट्रीय शहीद स्मारक है एवं, एवं दूसरा क्या है बेटा, राष्ट्रीय रेलवे, राष्ट्रीय रेलवे सुरक्षा संग्रहालय है, राष्ट्रीय रेलवे सुरक्षा संग्रहालय है यहाँ पर ये ऐसे। तो ये इस तरह से दोनों चीज़ें कहाँ पर लोकेट कर रही हैं, दोनों हमारी लखनऊ में। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो बिल्कुल सही है। मित्रों मुझे उम्मीद है यहाँ तक का जो हमारा सेशन अभी चला है वो हमारे प्यारे बच्चों को बिल्कुल समझ में आया होगा, उन्हें अच्छा लगा होगा। अब आगे देखेंगे, रिसेंटली अगला क्वेश्चन 18 नंबर है। Recently which state government has decided to create a unique student ID for all the student like Aadhaar card. हाल ही में किस राज्य सरकार ने आधार की तरह सभी छात्रों को एक अद्वितीय छात्र आईडी माने एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन आईडी देने की बात कही है, देने का निर्णय लिया है। अब आपके सामने चार ऑप्शन दिख रहे हैं। क्या ये बिहार राज्य ने किया है, क्या ये महाराष्ट्र राज्य ने किया है, क्या ये उत्तर प्रदेश राज्य ने किया है, क्या ये मध्य प्रदेश राज्य ने किया है? तो बेटा इसका जो सही आंसर है वो उत्तर प्रदेश राज्य इस विषय पे अभी सोच रही है, इस विषय पे वो काम कर रही है। ठीक है, इस विषय पे वो काम कर रही है। एक बार फिर देख लीजिए, अगर जो हमारा उत्तर प्रदेश सरकार है, जो हमारी उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट है, उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ये सोच रही है कि किस तरीके से हम all students of Uttar Pradesh, all student, students of UP, all student of UP को हम एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन, एक यूनिक आइडेंटिफिकेशन, आइडेंटिफिकेशन आईडी दे सकें, जिसके माध्यम से हम उनको क्या कर पाएंगे, हम उनको आइडेंटिटी उनकी निकाल पाएंगे या उनको हम समझ पाएंगे। ठीक है, मतलब हम उनको समझ पाएंगे, उनका एक, एक परिचय पत्र जैसा बन जाएगा, जैसे आधार कार्ड है वैसे उनका एक पहचान होगा, एक उनका परिचय होगा, जिससे सरकार जो है छात्रों को आसानी से समझ पाएगी, छात्र आसानी से उनकी गणना कर पाएगी, उनकी गिनती कर पाएगी, और अगर जिस तरह के फॉर्म चाहे उस तरह के फॉर्म का सबमिशन भी करा सकती है, आगे आने वाली सेवाओं के प्रति उन्हें जो है ले सकती है। तो ये सारी बातें जो हैं वहाँ पर हैं या वहाँ पर बताई गई हैं। मित्रों आपके सामने हमारा जो अगला प्रश्न आ गया है वो क्या है, हमारा अगला क्वेश्चन है कि which district has been declared the most backward district in the recently release Uttar Pradesh GDP ranking 2022।
हाल ही में जारी उत्तर प्रदेश जीडीपी रैंकिंग 2022 में किस जिले में सबसे पिछड़ा जिला घोषित किया गया है? भाई देखो, which district has been declared the most backward district in the recently release Uttar Pradesh GDP ranking 2020 22 20 and 22। हाल ही में जारी उत्तर प्रदेश के जीडीपी रैंकिंग 2022 में किस जिले में सबसे पिछड़ा जिला घोषित किया गया है? ऑप्शन है चित्रकूट है, गोंडा है, बहराइच है या बांदा है। तो बेटा जिसका जो सही आंसर है वो चित्रकूट डिस्ट्रिक्ट है, जो इलाहाबाद मंडल में आता है। कहाँ आता है? इलाहाबाद मंडल में आता है। इसका जो आंसर है वो चित्रकूट है, जो इलाहाबाद, माफ़ करिएगा, इलाहाबाद का नाम परिवर्तित हो चुका है, अब इसको हम प्रयागराज कहेंगे। क्या कहेंगे? प्रयागराज कहेंगे। तो ये प्रयागराज में आता है। कहाँ आता है ये? प्रयागराज में। तो ये प्रयागराज में आता है और इसे प्रयागराज की संज्ञा दी जाती है। और मुझे उम्मीद है कि आपको ये समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या दिख रहा है, यहाँ पे जीडीपी की जो रैंकिंग है, जीडीपी रैंकिंग में 2022 में 2022 में ये सबसे पिछले पायदान पर है। कहाँ है ये? सबसे पिछले पायदान पर है। तो चित्रकूट का ये जो हिस्सा है वो सबसे पिछले पायदान पर है। तो ये क्या है? ये वही है चित्रकूट का रीज़न है, ठीक है। मुझे उम्मीद है आपको ये बात स्पष्टता समझ में आ रही है। मित्रों, अब आपके सामने हमारा जो अगला क्वेश्चन है, at which junction of Uttar Pradesh government has been announced the first sleeping pod of the state be built for the rest of the passenger. Uttar Pradesh सरकार ने किस जंक्शन पर यात्रियों को विश्राम करने के लिए राज्य का पहला स्लीपिंग पॉड बनाने की घोषणा की है? बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। स्लीपिंग पॉड सरकार कहाँ बना रही है? लखनऊ जंक्शन पर, प्रयागराज जंक्शन पर, कानपुर सेंट्रल, कानपुर सेंट्रल हो जाता है, कानपुर सेंट्रल जंक्शन पर या गोरखपुर जंक्शन पर? तो इसका जो सही आंसर है वो प्रयागराज में कर रही है सरकार। कहाँ? प्रयागराज। चूंकि एक ये कहते हैं कि ये जीटी रोड की तरह लाइन है जो सेंट्रल लाइन है, ठीक है, सेंट्रल लाइन है। प्रयागराज जंक्शन पर यह कार्य सरकार कर रही है। प्रयागराज जंक्शन पर, जंक्शन पर, प्रयागराज जंक्शन पर यह कार्य जो है सरकार कर रही है, ठीक है, सरकार यह कार्य कर रही है। ठीक है, क्या बना रही है? पॉड बना रही है, पॉड। पॉड जो विश्राम स्थल कहलाएगा, विश्रामा स्थल क्या कहलाएगा? ये विश्रामा स्थल कहलाएगा। तो ये कहलाता है ऐसे ये, ठीक, ये ये सरकार ये इस तरह के कृत्य कर रही है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो बिल्कुल सही है। मित्रों, अब आपके सामने हमारा जो अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 21, वो आ चुका है। Qazigund Banihal tunnel, Qazigund Banihal tunnel open the traffic testing, it is situated the which of the following state. Qazigund Banihal सुरंग यातायात परीक्षण के लिए खोली गई है, यह निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? ये आपके ऑप्शन है, your option is Uttarakhand, Sikkim, Arunachal Pradesh and Jammu Kashmir. Which is a correct answer? क्या है इसका सही उत्तर, बताने का प्रयास करेंगे। इसका जो सही उत्तर है वो जम्मू और कश्मीर में है, जम्मू जम्मू और कश्मीर में है। देखो बेटा, अगर हम बात करते हैं जम्मू और कश्मीर की, तो आपको कुछ इस तरह से दिखता है ना, जम्मू और कश्मीर ऐसे ऐसे कुछ करके जम्मू और कश्मीर का जो रीजन है वो ऐसे करके है, कुछ ऐसे करके ये ये इतना है। J N K means Jammu and Kashmir का ये क्षेत्र है, ये जम्मू और कश्मीर का क्षेत्र है। जम्मू और कश्मीर में यहाँ पे काराकोरम है, यहाँ पे जास्कर है। आज वर्तमान में अगर ये कहें तो इस तरह से लगभग ये हिस्सा जो है लद्दाख की ओर चला जाता है, लद्दाख की ओर चला जाता है। और ये पूरा हमारा कश्मीर क्षेत्र है। और यहीं पर एक है बनिहाल, बनिहाल है, ठीक है। और बनिहाल के पास में काजी कुंडू, काजी गुड, ठीक है, एक सुरंग है, एक सुरंग है जो टेस्टिंग के लिए ओपन की गई है। किसके लिए? टेस्टिंग के लिए ओपन की गई है, टेस्टिंग के लिए ओपन की गई। इसका आंसर जो है वो डी है। क्या है इसका सही आंसर? इसका सही आंसर हो जाएगा डी। तो D is a correct answer. मैं समझता हूँ ये बिल्कुल सही है, गलत नहीं है। मित्रों, आपके सामने हमारा जो अगला क्वेश्चन है वो आ चुका है। By which name is a Brahmaputra known as a Tibet. आइए देखिए, ब्रह्मपुत्र को एक बार हम लोग समझते हैं ध्यान से, क्या कहलाता है ब्रह्मपुत्र और कहाँ कहाँ कैसे कैसे कहलाता है। इसके लिए आप एक बार पहले मैप देख लेंगे इंडिया का, और अगर आप इंडिया का मैप देखेंगे तो आपको उम्मीद है ये मुझे बहुत जल्दी और अच्छे से सटीक तरीके से समझ में आएगा। इस तरह से आप देख रहे हैं, कुछ इस तरह से आ, इंडिया का जो मैप है वो ऐसे है, कुछ इस तरह से आप देख रहे हैं ऐसे करके। अब यहाँ यहाँ पर ये तिब्बत का क्षेत्र है। अब जब नदी तिब्बत में निकलती है, अगर हम बात करते हैं ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में सांगपो, सांगपो कहते हैं। तो इसमें आंसर एक देखो सांगपो मिल गया है। जैसे ही ब्रह्मपुत्र नदी चाइना में बहती है, चाइना में, ठीक है, तो तिब्बत में तो ये नाम बन गया इसका, लेकिन जैसे ही ये नदी चाइना में बहती है इसे कहते हैं यारलांग जैम्बो। क्या कहते हैं? यारलांग जैम्बो। और जब ये दिफू दर्रे से भारत प्रवेश करती है तो इसका नाम बन जाता है ब्रह्मपुत्र। और जब ये नदी बांग्लादेश में जाती है, बांग्लादेश में जाती है, तो इस नदी को क्या कहा जाता है? इस नदी को कहा जाता है, बांग्लादेश में जाते हुए इस नदी को हम क्या कहते हैं बेटा? इस नदी को हम कहते हैं जमुना। क्या कहते हैं इसको हम लोग? जमुना कहते हैं। तो अब आप देख पा रहे हैं इसका जो सही नाम है वो बी वाला ऑप्शन जो है वो आ, सही है। मित्रों बी वाला जो ऑप्शन है वो बिल्कुल सही होगा। Tsangpo is the correct answer. क्या बोले कि इसको हम लोग 22 में सांगपो, तो सांगपो जो है वो बिल्कुल सही है, बिल्कुल करेक्ट है। अब <laughs> अगला क्वेश्चन आ चुका है, in case the arrest of a detention without the trial, a citizen can Indian can invoke the following writ in the court the secure freedom. बिना मुकदमे के गिरफ्तार और हिरासत के मामले में भारत का नागरिक स्वतंत्रता सुरक्षा करने के लिए अदालत में किस रिट को लागू कर सकता है? आपके सामने चार ऑप्शन दिए हैं। क्यू वारंटो अधिकार अपरक्षा कहते हैं, हैबियस कॉर्पस बंदी प्रत्यक्षीकरण, यही लग रहा है बंद किया गया प्रत्यक्ष के, मैंडमस माने परमादेश का विषय ये है, एंड सेटियोरिस उत्प्रेषण का विषय है। ठीक है, तो ऐसे में हैबियस कॉर्पस लगता है। क्या लगता है? हैबियस कॉर्पस लगता है ये, और इसे हम रखते हैं आर्टिकल नंबर आर्टिकल नंबर 226 में। और अगर हम ये रखें आर्टिकल नंबर 226 जब रखा जाता है तो वो हाई कोर्ट का विषय होता है। जब आर्टिकल नंबर 226 रखा जाता है तो उस समय हाई कोर्ट का ये विषय होता है। लेकिन जब हम बात करते हैं आर्टिकल नंबर थर्टी टू की बात करते हैं तो आर्टिकल नंबर थर्टी टू में ये सुप्रीम कोर्ट का विषय हो जाता है। तो ऐसे में जो ऑप्शन नंबर बी है हैबियस कॉर्पस, मित्रों हैबियस कॉर्पस जो है वो बिल्कुल सही है। जो हैबियस कॉर्पस है माने हम इसे कहें बंदी प्रत्यक्षीकरण, तो बंदी प्रत्यक्षीकरण जो है वो बिल्कुल सटीक है, वो बिल्कुल सही है, वो मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आ रहा है। भारतीय संविधान में इसे हम संवैधानिक उपचार कहते हैं। बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर ने या भीमराव अंबेडकर जी ने इसे संविधान की आत्मा कहा था। तो संविधान की ये आत्मा है, ये सोल है जिससे हम इसे बात करते हैं, ठीक है। चलिए अगला देखिए, हमारा जो नेक्स्ट है वो क्या कहता है। अस्थिमुड्डी झील किस राज्य में स्थित है? In which of the state the Ashtamudi lake located? Manipur, Kerala, Uttarakhand and Maharashtra. देखिए चूंकि नाम से लग रहा है, जब भी अस्ताईमुंडी की बात करें तो केरला में टिक मार दे बिना कहे, आप क्या कर दे टिक बेटा, केरला। तो केरला इसमें सही आंसर हो जाएगा। अस्ताईमुड्डी झील की बात करें तो क्या है, केरला है। आप अगर देखेंगे तो केरला ये इस तरह से ये ये है केरला राज्य, ठीक है, और यहीं पर है अस्टाईमुड्डी, अस्टाईमुड्डी झील ये। अच्छा, यहीं पर बेटा एक और भी अगर झील आप देखेंगे, एक और झील भी यहाँ पर है, कभी आपने सुना हो बेम्बनाड, बेम्बनाड झील भी यहीं पर है। और आप बताइए जो बेम्बनाड झील है इसी में नौका दौड़ होती है, नौका दौड़ क्या होती है, नौका दौड़, ठीक है। ये ये यहाँ पे नौ नाव भी दौड़ाई जाती हैं, जैसे आप लोग पढ़े हुए कभी ओडम, ओडम कहते हैं, O N A M, Onam कहते हैं बेटे, क्या कहते हैं, ओडम कहते हैं। अब आपके सामने इस आज के सेशन का जो लास्ट क्वेश्चन है वो आ चुका है बच्चों। लास्ट क्वेश्चन क्या है? India is a welfare state, where does it came from? Bharat एक कल्याणकारी राज्य है, कहाँ से आता है? प्रियम्बल से आता है? नहीं। फंडामेंटल ड्यूटी से आता है? नहीं आता है। फंडामेंटल राइट से आता है? नहीं आता है। डीपीएसपी से आता है? यस आता है। तो इसका जो सही आंसर है वो डीपीएसपी है। आइए देखें बेटा, डीपीएसपी की बात करते हैं हम लोग। डीपीएसपी भारतीय संविधान के भाग चार, भाग माफ करेंगे किसमें दिया गया है, भाग चार में दिया गया है, भाग चार में है। और आर्टिकल नंबर जब भी हम इसका देखेंगे तो आर्टिकल नंबर 36 से लेके इक्यावन के बीच में दिया है। कितने दिया है? 36 से लेके इक्यावन के बीच में दिया है। इसमें दो प्रकार के विचारधाराएं होती हैं। एक होती है गांधीयन विचारधारा, एक क्या होती है, गांधीयन व्यू और एक हो जाता है वेलफेयर या सोशल वेलफेयर का व्यू। ये तो एक गांधी के हिसाब से, एक वेलफेयर के हिसाब से। तो यहाँ वेलफेयर वाला जो था, मैंने एक वेलफेयर स्टेट कल्याणकारी, वो वाले विषय यहाँ पे दिए हुए थे। तो मित्रों मैं समझता हूँ यहाँ तक का जो सेशन है वो बिल्कुल आपको समझ में आ गया होगा, एकदम बिल्कुल करेक्ट होगा, बिल्कुल सही होगा, ठीक है। और आज का सेशन मैं यहीं पे अब फिनिश करता हूँ और तब तक के लिए मिलते हैं अगली बार। तब तक के लिए thank you and bye bye बेटा। आप सब मेहनत करते रहें, आगे और पढ़ते रहें। धन्यवाद।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.